दोस्तों जब भी हम किसी युद्ध की बात करते हैं हमारे दिमाग में सबसे पहले जो छवी उबरती है वो ये गोडों पर सवार सैनिकों, तलवारों और तोब गोले से लेस युद्धाओं की और ऐसी वीरों की गाताएं हम पढ़ते सुनते भी आये हैं और दोस्तों भारत के इतिहास में कुछ गाताएं ऐसी भी है जो नारी शक्ती का साक्षात उधारन रही हैं पर कालकंड के पन्नों में कहीं खोकरसी रह गई तो दोस्तों आज आप सब के समक्ष एक ऐसी ही नारी शक्ती और मात्र भक्ती की रक्षा से जुड़ी घटना लेकर हाजिर हूँ जिसमें अपने अदम्या साहस का परीचे देते हुए ना सिर्व अपने कर्तव्यों को निभाया बलकि दुश्मन के सैनिकों का पूरी तरह खात्मा भी कर दिया मैं बात कर रहा हूँ उन्ना के उबावा की दोस्तों मेरा नाम है अभी और धार्मिक इंडिया चैनल पर मैं लेकर आता रहता हूँ आप सब के लिए भारत की संस्कृति से जुड़ी वो कहानिया और किस्से जिने इतिहास में भुला दिया गया तो चलिए बिना किसी दिरी के वीडियो शुरू करते हैं माराश्च्रो और माईसूर रियासतों के बीच मौजूद चितरदुर किला जिसे लोकली एलसुतिना कोते या दो फोटो सेविन सर्कल्स भी कहा जाता है इस पर अठारवी शताबदी में नायक किंग्डम का राज था कई एतिहासिक युद्ध का साक्षी रहा ये किला हमेशा युद्धाओं के आकरमन और कबजा करने की लालसौं का केंद्र बना रहा उस जमाने में हैधर अली अपने क्रूर साशन और पावरफुल मिलिटरी लिडर्शिप के लिए जाना जाता था अपने द्वारा लड़ी लड़ाईयों में वो गाव, शहर और उनके खजाने लूट लिया करता था पर इस कहर से चित्रदुर्ग सुरक्षित था क्योंकि चित्रदुर्ग के राजा मादकारी नायक ने हैधर अली से संदी की हुई थी पर किसी गुप्तचर के कान भरे जाने से क्रोधित होकर हैधर अली ने आखिरकार चित्रदुर्ग पर भी हमला करने का फैसला कर लिया वैसे चित्रदुर्ग का किला अपनी असीम सुरक्षा और आक्रमन कारियों के इरादों को विफल करने के लिए भी मशूर था और इसी वज़े से हैदर अली की सेना कूटनितिक तरीके जैसे रिश्वत, गुप्तचर भेजना, निक्रानी रखवाना और कई आक्रमनों के बाद भी चित्रदुर्ग पर गबजा करने में विफल रही ऐसा ही एक मौका पाकर हैदर अली को किसी गुप्तचर द्वारा सूचना मिली कि चित्रदुर के किले में एक छोटी से किंदी यानि की सुराख मौजूद है जहांसे एक वक्त पर एक इंसान के गुसने जितनी जगा है और यही इकलोता रास्ता है जहांसे किले के बीतर दाकिल हुआ जा सकता है पर इसमें समस्या ये थी कि उस किंदी की रखवा ली एक वफादार पहरेदार जिसका नाम कलानायक था वो किया करता था पर दोपेर में कुछ वक्त के लिए वो खाना खाने घर जाये करता तब वही किंदी असुरक्षित होती और यही वो वक्त था जब एक एक करके हैदर अली के सैनिक उस किंदी से किले में दाकिल हो सकते थे तो योजना के मुताबिक एक दिन जब कलाना एक खाना खाने घर गया तो घर पर पीने का पानी ना होने की वज़े से उसने अपनी पत्नी को जिसका नाम उबावा था पानी लाने को भेजा अब हुआ यूँ कि जहां से वो पानी भरने गई वो जगा ठीक उस किंदी के पास मौजूद थी और उबावा ने वहीं से किंदी की तरफ लाइन से आते हैदर अली के सेनिकों को देख लिया उबावा अपनी अदम में बहादूरी का परीचे देते हुए किंदी के भीतर बैट गई और अपने हाथ में बड़ा सा लकडी का मोटा मूसल जो खेतों में धान कूटने के काम आता था जिससे कंडड में उनाक के कहा जाता है लेकर सेनिकों के आने का इंत्जार करने लगी जैसे ही उसने पहले सेनिक को किंदी के भीतर सर डाले देखा उनाके से अबावा ने इतना जोड से प्रहार किया कि वो वहीं मर गया और उबावा ऐसे एक-एक करके अंदर आते हर सैनिक को मौत के घाट उतार दी गई बाहर क्रमभद ऐसे सैनिकों को ये पता नहीं चल पा रहा था कि किंदी के बीतर सैनिक मर रहे हैं और आप जरा सोची उस विरांगना के शौरिय और बहादूरी के प्रदर्शन को जो अकेले उसने कई दस्यों सैनिक मार दिये अब तक कलाना एक भी अपना भोजन खत्म कर वहां पहुँच चुका था तब उसने ओबावा को वहां खून से सने कपड़ों और कई सैनिकों की लाशों को देख चोकनना होकर किले का बिगुल बजा दिया इतने में ही चित्य दुर्ग के कई सो सैनिक पी वहां आ पहुँचे और कुछी देर में हैदर इली के सारे सैनिक मारे जा चुके थे हाला कि इतिहास कारों का कहना है कि ओबावा की मृत्यू भी उसी दिन हो गई थी यह अभी तक सपष्ट नहीं है उनकी मृत्यू की असली वज़य क्या थी पर आप कल्पना कीजिए नारी शक्ती के साहस की असीम पराकाश्ताओं और अपनी मात्र भूमी की रक्षा के लिए दिये गए बलिदान के बारे में हम आज जिस नारी सशक्ती करण की बात करते हैं हमारी संस्कृती के पन्ने भरे पड़े हैं ऐसी वीर गाताओं से जिसे हम इस चैनल धार्मिक इंडिया पर लेकर आते रहते हैं आप सब के लिए तकि आप रूबरू हो सके हमारे सुनेरे इ इतिहास के इन विरासतों के बारे में तो दोस्तों फिर मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए अपने दोस्त अभी को इजाज़त दें जै भारत वर्ष जै माभारत